नमस्ते मेरा नाम राकेश है और मैं जर्मनी के फ्रैंकफर्ट इस शहर में हूँ आज छे दिन के बाद बाहर निकला और मेरे जैसे कई सारे लोग है जो आज काफी दिनों के बाद बाहर निकले हैं का मतलब यह नहीं है कि अलोग डर पोख है लेकिन जब तक अपनी जरूरत की चीज़ें खतम नहीं हो जा रही है कोई घर से बाहर नहीं निकल रहा है क्योंकि बहुत बड़ी सोचल रिस्पॉंसिबिलिटी है और यह वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूं जो हमारे गलती जो है दो हब्ते पहले इटली ने की थी स्पेन ने की थी और फिर जर्मनी ने की थी इनका कांट अगर आप देखे स्टेज वन जो हुआ था चार मार्ज को यहाँ पर सिर्फ 500-600 केसिश थे स्टेज 2 गो था 14 तारिक तो यहां पे 14 तारिक को शायद 5000 केसिस थे और stage 3 में आज यह पहुंच चुके है 19 तारिक केवल 4 दिन में यहां के केसिस जो है 15,000 के आसपस बढ़ चुके है तो प्लीज प्लीज यह गलती आफ मत किजिए हमारे देश में घर पे रही है घर से बाहर मत निकलिये क्योंकि हमारे देश में अगर यह फैल गया न तो बहुत बहुत जादा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि यह देश जो है यह बहुत आडवांस्ट है इनके पास हॉस्पिटल्स और इनका जितना पॉपुलेशन है उसके कंपारिजन में हॉस्पिटल्स और वह बहुत जादा है हमारे देश का पॉपुलेशन है 1.3 बिलियन हमारे यह अगर यह फैलना चालू हो गया तो रोकना मुश्किल हो जाएगा और यार यह लोग जो है ना यह इत इसी स्पीड से हम लोग मिलते रहे ना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा हमारे देश में और अगर यह भी सोच रहूं कि यार मैं तो यंग हूँ और मुझे अगर मेरे में आ भी गया तो मेरी इमिनिटी अच्छी है और फिर होगा नहीं लेकिन अगर आपके बॉड़ी में अगर अगर फिर कर्फ्यू वाली सिचूएशन आ गई जैसे इटली में है तो कर्फ्यू का मतलब आप जानते हो कि जो हमारे सैनिक जो बॉडर पे है जो अल्रेडी है उनको फिर वहां से उठा के फिर उनको हर जगा से शहर में डिपलॉई करो और फिर अपनी बॉडर खाली करो उसके अपने अलग डिसड़वांटेज है तो यार हमारे जो है सोल्जर्स जिसकी इतने लोग जादा रिस्पेक्ट करते हैं वो तो घर से बाहर रहे के सारे त्योहार योहर छोड़के बॉर्डर पे है तो आपको तो कोई बॉर्डर पे जाने नहीं बोल रहा है अपने ही घर में रहने बोल रहा है तो प्लीज अपने घर पे रहिए अपना खयाल रखिए और सुरक्षित रहिए और जो गलती हमने यस जो गलती इटली, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी, इन देशों ने की, वो प्लीज हमारे भारत में मत कीचिए, अपना का हयाल रखिये, जाहिन